Hello friends, welcome to G World Education Point, a smart way of learning. आज है तीस जून और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ GK and current affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आने वाले आपके सभी एग्जाम्स के लिए ज़रूरी होंगे। तो अभी जो भी लोग इस चैनल पे नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन शेयर हो सके। आइए चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, which day is celebrated on thirtieth June? तीस जून को कौन सा दिन मनाया जाता है? तो इसका हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि वर्ल्ड एस्ट्रॉयड डे 30 जून को मनाया जाता है। वर्ल्ड एस्ट्रॉयड डे 30 जून को मनाया जाता है। अब बात आती है कि वर्ल्ड एस्ट्रॉयड डे मनाया किस लिए जाता है। तो अर्थ के ऊपर एस्ट्रॉयड का सबसे बड़ा इम्पैक्ट, यानी कि जो छोटा तारा है, एस्ट्रॉयड को छोटा तारा भी कहते हैं, उसका जो सबसे बड़ा इम्पैक्ट था उसकी याद में इसे बनाया जाता है। और वो इम्पैक्ट क्या था? साइबेरिया टंगस टंगस्का इवेंट। कौन सा? साइबेरिया टंगस्का इवेंट। ये जो इम्पैक्ट था अर्थ के ऊपर, इसकी याद में हर साल 30 जून को वर्ल्ड एस्ट्रॉयड डे मनाया जाता है। तो आइए चलते हैं हमारे दूसरे क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा दूसरा क्वेश्चन है, which country is the first country in the world to control desert locust using drones? Desert locust locust को ड्रोन्स के थ्रू रोकने वाला या कंट्रोल करने वाला दुनिया की पहली कंट्री कौन सी है? तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, हमारी खुद की कंट्री यानी कि इंडिया। इंडिया इसका सही आंसर हो जाएगा। अब बात आई है इंडिया की, तो इंडिया के कुछ फैक्ट्स के बारे में बात करते हैं। इंडिया की लोकेशन वर्ल्ड के मैप में यहाँ है। अब बात करते हैं इंडिया की कैपिटल की। इंडिया की कैपिटल क्या है? न्यू दिल्ली। इंडिया की करेंसी क्या है? Indian rupee. इंडिया के पीएम का नाम क्या है? नरेंद्र मोदी। इंडिया के प्रेसिडेंट का नाम क्या है? रामनाथ कोविंद। इंडिया के जो चीफ जस्टिस है उनका नाम क्या है? शरद अरविंद बोबडे। इंडिया का जो एरिया है किलोमीटर की फॉर्म में वो है thirty two lakh eighty seven thousand two hundred and sixty three square kilometre. और अगर मैं बात करूँ इंडिया की पॉपुलेशन की, जो कि 2018 की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग है, तो वो है 135.26 करोड़। इतनी इंडिया की पॉपुलेशन है। आइए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, the US space agency NASA has announced that its headquarter in Washington DC will be named after which engineer? किस इंजीनियर के नाम पे उनके जो हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी डीसी में उसका नाम रखा जाएगा? इसका हमारा सही आंसर होगा option number A, Mary W Jackson. ये इसका सही आंसर हो जाएगा। अब बात आई है नासा की, तो अब नासा की बात आई है तो हम नासा के बारे में कुछ बात करते हैं। नासा की स्थापना कब हुई थी? एक अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को। नासा का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में, यूनाइटेड स्टेट्स में। और इसकी जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं अभी प्रेजेंट टाइम पे, उनका नाम क्या है? James Frederick Bridenstine.
ठीक है, ये इसके एडमिनिस्ट्रेटर हैं। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, who will lost the two, uh, host the 2023 world's women cup football tournament. 2023 world, uh, world cup जो है वुमेन्स फुटबॉल का, उसको कौन ऑर्गेनाइज करने वाला है, किस कंट्री में वो ऑर्गेनाइज होने वाला है? तो इसका हमारा सही आंसर होगा option number A, Australia and New Zealand. ये दोनों ही कंट्री इसको होस्ट करने वाली हैं। अब बात आई है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की, तो अब इनके, इनके बारे में कुछ बात करते हैं। न्यूजीलैंड की कैपिटल क्या है? वेलिंगटन। न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है? जेकिंडा आर्डर्न। न्यूजीलैंड की करेंसी क्या है? New Zealand dollar. अब बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबेरा। ऑस्ट्रेलिया के प्रेसिडेंट का नाम क्या है? Scott Morrison. ऑस्ट्रेलिया की करेंसी का नाम क्या है? Australian dollar. इतना आप इन दोनों कंट्रीज़ के बारे में याद रखें। आइए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, which Indian state has launched Rozgar Setu portal to find employment for migrant worker. Migrant worker जो, अ, हैं उनके लिए रोजगार सेतु नाम का जो पोर्टल है वो किस इंडियन स्टेट ने या यूटी ने लॉन्च किया है? इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश ने। मध्य प्रदेश ने रोजगार सेतु नाम का एक पोर्टल लॉन्च किया है for the employment of migrant workers. अब बात आई है मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश के बारे में मैं आपको पहले भी दो तीन बार बता चुका हूँ, आज हम दोबारा बात करते हैं। ये लोकेशन है मध्य प्रदेश की इंडिया के मैप के ऊपर, ठीक है। और कैपिटल, अ, जो है मध्य प्रदेश की उसका नाम क्या है? भोपाल। मध्य प्रदेश के सीएम का नाम क्या है? शिवराज सिंह चौहान। मध्य प्रदेश के गवर्नर का नाम क्या है? लालजी टंडन। मध्य प्रदेश के नेशनल पार्क्स की अगर हम बात करें तो टोटल मिला के मध्य प्रदेश में नौ नेशनल पार्क है। कौन कौन से हैं? Kanha national park, Bandhavgarh national park, Madhav national park, Sanjay national park, Van Vihar national park, Panna national park, Satpura national park, Pench national park और मंड-, अ, Mandla plant fossil national park. ये नौ नेशनल पार्क हैं जो आप मध्य प्रदेश के लिए याद रखेंगे। आइए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, which state has inaugurated a biodiversity park named Sarvadharma Vatika. Sarvadharma Vatika नाम से किस स्टेट ने एक बायोडाइवर्सिटी पार्क का नाम रखा है? तो इसका हमारा सही आंसर है option number B, Uttarakhand. Uttarakhand इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा। अब बात आई है उत्तराखंड की, तो हम उत्तराखंड की बात कर लेते हैं। उत्तराखंड जो है वो यूपी से कब सेपरेट हुआ था? नाइन्थ नवंबर 2000 के अंदर। 9 नवंबर 2000 के अंदर उत्तराखंड जो है वो यूपी से सेपरेट हुआ था और एक डिफरेंट स्टेट बन गया था। अब उत्तराखंड की कैपिटल क्या है? उत्तराखंड की कैपिटल है देहरादून। उत्तराखंड के सीएम का नाम क्या है? त्रिवेंद्र सिंह रावत। और उत्तराखंड के जो गवर्नर हैं उनका नाम क्या है? बेबी रानी मौर्य। ये उत्तराखंड की गवर्नर है प्रेजेंट टाइम पे। आइए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर।
आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, what is the name of the economist and founder of Centre for Economic and Social Studies who recently passed away, जिनके अभी हाल ही में निधन हुआ है। तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा बी पी आर विठल बरू। ये इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, यानी कि बी पी आर विठल बरू ये ही अभी हाल ही में इनका निधन हुआ है। ये इकोनॉमिस्ट थे एंड फाउंडर थे किसके, Centre for Economic and Social Studies के। इनका हाल ही में अभी निधन हुआ है। आइए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, Pedology is a study for, pedology जो है ये किसकी स्टडी का नाम है? तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा सॉइल। पेडोलॉजी जो है ये सॉइल की स्टडी का नाम है। अब बात कर लेते हैं बाकी तीनों की भी। तो ओशन की स्टडी जो, जो होती है उसका नाम क्या होता है? उसका नाम होता है, जो ओशन की स्टडी करते हैं उनका नाम होता है ओशनोग्राफर। और जो माउंटेन्स का होता है उनका, उनका नाम होता है ओरोलॉजी और मोन्टोलॉजी। और जो बात लैंडफॉर्म की अगर हम बात करें तो उनकी स्टडी का नाम होता है जियोमॉर्फोलॉजी। ये लैंडफॉर्म्स की स्टडी का नाम होता है। अब आइए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, the headquarters of the UNESCO is at, UNESCO का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे स्थित है? तो इस क्वेश्चन का हमारा सही आंसर हो जाएगा पेरिस। यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस में है। अब बात यहाँ पे एक वर्ड आया आपके सामने यूनेस्को, तो यूनेस्को की फुल फॉर्म क्या है? United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation. क्या फुल फॉर्म है? United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation. ये यूनेस्को की फुल फॉर्म है जो आप ज़रूर याद रखिएगा, कई बार एग्जाम्स में पूछी गई है। आइए चलते हैं आज की, आज के हमारे आखिरी क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन है, the ratio of the width of our national flag to its length is, हमारा जो नेशनल फ्लैग है उसकी जो चौड़ाई है उसका और लंबाई का यानी कि लेंथ का जो रेशियो है वो क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि टू रेशियो थ्री। अब यही क्वेश्चन अगर घुमा के पूछेगा तो लेंथ को आपसे पहले और विड्थ को आपसे बाद में पूछेगा, तो इसी क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा थ्री रेशियो टू। ये आप ज़रूर याद रखिएगा, कई बार कंफ्यूजन के लिए क्वेश्चन को घुमा दिया जाता है। तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको हमारे क्वेश्चन कैसे लगते हैं। अगर आपको कोई इसमें इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है तो हमें प्लीज़ बताइएगा। और हमारी वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much, thanks for watching.